हेल्दी फ्राइडे में आप सबका स्वागत है। और uh, आज का टॉपिक जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। एंड uh, हम किस तरीके से अपने को स्वस्थ रख सकते हैं अपनी दिनचर्या को अच्छे रखते हुए, एंड uh, हमें कौन से असेंशियल ऐसे सप्लीमेंट्स हैं जो हमें लेने चाहिए जिससे हमें uh, स्वस्थ स्वास्थ्य मिले, ये हम बात करेंगे। uh, एक सेकेंड रुक जाइए, मैं अपना पीपीटी खोल लेता हूँ जरा। जी, तो एक स्वस्थ रहने के लिए आ, क्या लगता है आपको हमें क्या करना चाहिए? चैट में लिखेंगे आप कि अगर हमें स्वस्थ रहना है तो हमें क्या करना चाहिए। मैं चाहूंगा थोड़ा चैट चैट में लिखें आप लोग, क्योंकि दो चीजें होती हैं, पता तो हम सबको होता है, मगर चैलेंज ये होता है कि जो हमें पता होता है वो हम करते नहीं है। थोड़ा सा आ, यही फर्क होता है कि जो हमें पता होता है वो हम करते नहीं है। जी, nutrition plus exercise, Mahavir ji कह रहे हैं न्यूट्रिशन लेना चाहिए और एक्सरसाइज करनी चाहिए, ये हमको पता है। Okay great. Yoga, Sarita ji कह रहे हैं योगा, योगा से ही होगा। ग्रेट। महावीर जी, मैं स्क्रीन नजर आ रहा है?
सर।
जी। सो बेसिकली देखिए, हेल्थ का जो बेसिक कंसेप्ट क्या है कि यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे, यानी कि जो ब्रह्मांड में है वो पिंड में है, पिंड मीन्स हमारे अंदर है, और जो हमारे अंदर है वो ब्रह्मांड में है।
पढ़ ली।
तो अगर हम लोग जो है आ, अगर हम लोग अपनी सृष्टि के अनुरूप जीवन जिएंगे तो हम स्वस्थ रहेंगे।
इधर।
अगर हम प्रकृति के विपरीत जीवन जिएंगे तो फिर जो है दिक्कत होगी। अभी आपने सुना होगा दो तीन दिन पहले जो है दुबई में बाढ़ आ गई। दुबई जहाँ टेम्परेचर, जहाँ सब जगह रेगिस्तान है और टेम्परेचर पचास डिग्री से ऊपर रहता है, वहां बाढ़ कैसे आ गई? क्योंकि अब एक नया कंसेप्ट शुरू हो रहा है कि क्लाउड सीड, यानी कि छोटे हवाई जहाज से वो क्लाउड में जाते हैं और कुछ वहां पे केमिकल्स छोड़ते हैं। उन केमिकल्स के कारण वो जो बादल होते हैं उनमें से पानी निकलता है, रिसता है और फिर बारिश होती है, जिसको कृत्रिम बारिश बोलते हैं। अब ये प्रयास वहां पर भी किया गया और प्रयास ऐसा हुआ कि पूरे में बाढ़ आ गई। तो प्रकृति से जब भी हम छेड़छाड़ करते हैं तो नुकसान ही होते हैं। तो यही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जो कि हम सृष्टि के साथ रहें। और हम सब लोग पंच महाभूत से बने हैं, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, आकाश, है ना, ये पांच चीजों से हम बने हैं। अब ये हमें मिलेगा कहाँ से? ये मिलेगा हमें हमारे भोजन से। तो अगर हम भोजन करेंगे तो हमारा पृथ्वी तत्व बढ़ेगा, हम प्राणायाम करेंगे, यस, तो वायु तत्व हमारा ठीक होगा, हम मेडिटेशन करेंगे तो हमारा आकाश तत्व ठीक होगा, हम ठीक से पानी पिएंगे तो जल तत्व ठीक होगा। और हम जो है, हमारी जो जठर अग्नि है, हमारी तेरह तरह की अग्नि होती है, जिनमें पांच होती है पंच महाभूत अग्नि, जो जो वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, आकाश, ये हमारे फूड से और हमारे एनवायरनमेंट से हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब हुए तो ये पंच महाभूत अग्नि होती है। फिर सात अग्नि होती हैं जो हमारी जो है ये सेवन टिश्यूज हैं, वो एब्जॉर्ब होते हैं। जैसे सात टिश्यू क्या होते हैं हमारे? रस जो प्लाज्मा है, रक्त, ब्लड, मांस, फ्लैश, अस्थि, बोन, शुक्र धातु जो रिप्रोडक्टिव फ्लूइड्स हैं, मेदा जो फैट है। तो ये अग्नि है और जठर अग्नि जो हमें पाचन करती है। तो तो एंड में यही है कि हम और हमारी प्रकृति, हम सब लोग पंच महाभूत से बने हुए हैं और हम जितना सृष्टि के साथ रहेंगे उतना हम स्वस्थ रहेंगे, और जितना हम सृष्टि से दूर जाएंगे, है ना, तो डिसईज होगा। डिजीज का मतलब ये होता है डिसईज, यानी कि जब हम ईज में नहीं होते तो फिर रोग उत्पन्न होते हैं। अब स्वस्थ दिनचर्या, क्योंकि आयुर्वेद में दिनचर्या है, ऋतुचर्या है, है ना, देहचर्या है, सब चीज का वर्णन किया गया है। तो स्वस्थ दिनचर्या क्या है कि एक तो सुबह उठ के जो है करीब दो गिलास गुनगुना, थोड़ा सा हल्का हॉट वाटर नहीं, हल्का सा गुनगुना पानी, या फिर आजकल तो टेम्परेचर गर्म है तो वो नॉर्मल टेम्परेचर का भी लीजिए, करीब 500-600 एम एल दो गिलास पीजिए। ये 500-600 एम एल क्यों? क्योंकि इतना हमारा जो यूरिनरी ब्लैडर है उसकी इतनी कैपेसिटी होती है 500 से 600 एम एल की। तो जब हम उतना पानी पीते हैं तो फिर वो फ्लश आउट होता है, है ना। जब वो भर जाता है तो फिर यूरिन पास होता है, तो हमारा यूरिनरी ब्लैडर जो है ठीक से फ्लैश आउट हुए। क्योंकि रात को क्या होता है, रात को जब हम सोते हैं तो हमारी बॉडी जो है पूरा जो है पाचन तंत्र हो जाता है, वेस्ट अलग सा हो जाता है, पूरी बॉडी रात भर काम करती है। तो उसको जो है बॉडी से सिस्टम उससे निकालना जरूरी है। इसलिए सुबह उठ के दो गिलास पानी, शुरू में हो सकता है आपको एकदम से अच्छा ना लगे तो धीरे धीरे शुरू करीजिए, आधे गिलास, एक गिलास, और फिर धीरे धीरे जो है करीब सुबह 500 सौ एम एल पीजिए। और एक दिन में हमें दो से तीन लीटर, अब गर्मियां आ गई तो करीब ढाई से तीन लीटर मान लीजिए लिक्विड। अब ये लिक्विड में आपकी चाय भी आ गई, आपका जूस भी आ गया है ना, किसी भी सोर्स से आप ले रहे हैं, वो ढाई से तीन लीटर जो है लिक्विड हमें लेना जरूरी है। और तो यानी कि अगर हम आठ घंटे में ले रहे हैं और एक ढाई सौ एम एल का गिलास ले रहे हैं, तो मान के चलिए कि हर एक घंटे में एक गिलास हो गया मोटा मोटा ना हमारा लिक्विड का हो गया। और एक्सरसाइज है ना, पैंतालीस मिनट के करीब तो एक्सरसाइज जरूर करना ही है अगर हमें अच्छा वो चाहिए, क्योंकि बॉडी टोन होती है। बॉडी का हमारा नियम है आइदर यूज इट और लूज इट, या तो शरीर को यूज करो या उसको लूज करो। तो जब हम एक्सरसाइज करते हैं, जैसे हमारी जो बोलते हैं ना बच्चों को कि आप बाहर जाओ, खेलो कूदो, तो आपकी हड्डियां मजबूत होंगी। क्योंकि हमारे पूरे शरीर में क्या होता है कि आप जब जिम जाते हो, आप एक्सरसाइज करते हो, तो आपकी मसल्स बढ़ती हैं, क्योंकि शरीर का नियम है कि जब उस पर आप वर्क करते हो तो वो मल्टीप्लाई होते हैं। तो जब आप मसल्स, जब फिजिकल एक्सरसाइज करते हो तो आपके मसल्स मल्टीप्लाई होते हैं, मसल्स बढ़ते हैं आपके। इसी प्रकार से हड्डियां जो है हमारी, बोलते हैं ना खेलोगे तो आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, क्योंकि शरीर में ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोक्लास्ट दो काम चल रहे होते हैं, हड्डियों में कैल्शियम का जमना और हड्डियों से कैल्शियम का निकलना। तो जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे टिश्यूज बिल्ड होते हैं, और जो बोन्स है हमारी वो भी तो टिश्यू है ना, टिश्यू उसके ऊपर कैल्शियम, प्रोटीन के टिश्यू है जिसके ऊपर कैल्शियम का डिपॉजिट है, मिनरल का डिपॉजिट है। इसलिए 45 मिनट जो है एक्सरसाइज करना जरूरी है। जैसे मैंने बात करी कि भाई आ, हमें अपना जल तत्व ठीक करना है, वो कैसे ठीक होगा जब हम लिक्विड और पानी दो से तीन लीटर दिन भर में लेंगे। फिर हमें जो है अपना जो है आ, जो वायु है उसको बैलेंस करना है, वो कब होगा जब हम प्राणायाम करेंगे। प्राणायाम का मतलब होता है प्राण का आयाम, यानी कि प्राण को कंट्रोल करना। जैसे आयुर्वेद में बोलते हैं या हमारे वेदों में बोल, ये नहीं बोलते कि वो व्यक्ति इतना जीवन लेके आया, यहाँ बोला जाता है वो इतनी सांस लेके आया। तो जब हम सांस लेते हैं तो सृष्टि होती है, और जब सांस छोड़ते हैं तो विकृति होती है। यानी कि जब सांस लेते हैं तो कंस्ट्रक्शन होता है, और जब सांस छोड़ते हैं तो डिस्ट्रक्शन होता है। ठीक है, तो इसलिए फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि सांस जो है, प्राणायाम जो है, आजकल तो बहुत फास्ट फास्ट चलोगे, मगर स्लो होना चाहिए, स्लो सांस लेनी चाहिए, स्लो छोड़नी चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने वायु तंत्र जो है प्राणायाम से करना है, पृथ्वी तत्व जो है जो हम फूड ले रहे हैं उससे होगा, जो आकाश तत्व हमारा कैसे बैलेंस होगा, क्योंकि आकाश तो स्पेस है, तो वो होगा जब हम मेडिटेट करेंगे, ध्यान करेंगे, फोकस करेंगे, तो हमारा आकाश तत्व बैलेंस होगा। और हमारा अग्नि तत्व जब होगा, जब हम ऐसे फूड खाएंगे जो हमारी डाइजेस्टिव फायर को बैलेंस करे। अग्नि बहुत तेज भी नहीं होनी चाहिए, तीक्ष्ण भी नहीं होनी चाहिए कि वो सब कुछ जला दे, और अग्नि इतनी भी मध्यम, इतनी भी हल्की नहीं होनी चाहिए कि वो जो है आ, हमारा पाचन ही सिस्टम ना करे। ठीक है, तो वायु हो गया, अग्नि हो गया, जल हो गया, पृथ्वी हो गया, आकाश हो गया। तो क्या क्या करना होगा? आकाश के लिए मेडिटेशन, जल के लिए ठीक से पानी वगैरह पीजिए, अग्नि के लिए जो है एंटी एसिड्स मत खाइए, है ना, और वायु के लिए प्राणायाम करिए। तो यही पंच जो है हमारे इस तरह से काम करता है। अर्ली ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट का मतलब ये होता है कि ब्रेक योर फास्ट। जब आप सुबह को उठें, क्योंकि रात भर का भोजन आपका पच गया है, तो जैसे जैसे सूर्य उदय होता है हमारी पाचन अग्नि स्ट्रांग होती है। उस टाइम जितनी जल्दी नाश्ता करेंगे उतना अच्छा रहेगा। लंच, लंच मत मिस करिए। बहुत लोग कहते हैं जी हम तो ब्रंच कर लेते हैं, हम तो बारह बजे के आसपास खाना खा लेते हैं, फिर हम रा, रात को ही खाते हैं। ये सही तरीका नहीं है ना, आ, क्योंकि सुबह उठ के जल्दी ब्रेकफास्ट करना जरूरी है, क्योंकि नाम ही है ब्रेक योर फास्ट, जो आपने रात भर से फास्ट लिया। लंच मिस मत करिए, क्योंकि दोपहर को जो है हमारी जो पाचन अग्नि है, जठर अग्नि है, वो सूर्य के हिसाब से चलती है। यस, तो जब दोपहर के वक्त हमारा सूर्य सबसे तीव्र होता है, उसकी अग्नि, तो उस वक्त पाचन अग्नि बहुत स्ट्रांग होती है। उस टाइम अगर आप भोजन नहीं करेंगे तो एसिडिटी हो जाएगी आपको, पित्त ज्यादा बनेगा, एसिडिटी ज्यादा हो जाएगी, है ना। तो ये इसलिए लंच करना जरूरी है, कभी मिक्स मत करिए उसको। और डिनर हल्का करिए, क्योंकि जैसे जैसे सूर्य अस्त जब होते हैं तो जैसे सूर्य, जैसे मैंने बताया कि हमारा जो पाचन है वो सूर्य की अग्नि से, क्योंकि सूर्य ही जीवन देते हैं हमको, उनकी अग्नि से होता है। और जब सूर्य अस्त हो जाते हैं तो पाचन अग्नि भी धीमी हो जाती है। इसलिए पुराने लोग आप देखते हैं कि वो जो है सूर्य अस्त के बाद भोजन नहीं करते थे, है ना। मगर आज क्या हो रहा है कि सब लोग सूर्य अस्त के बाद छोड़िए दस ग्यारह बारह बजे भी रात को लोग डिनर करते हैं, इसलिए सब लोग बीमार हो रहे हैं। या ये इंपॉर्टेंट है, डिनर हल्का करना है। और भोजन के साथ पानी मत पीजिए। बहुत लोगों को देखते हैं कि वो गिलास भी रखते हैं पानी का, और देखिए क्या होता है कि हाँ, थोड़ा बहुत किसी को बिल्कुल भी नहीं होता तो एक दो सिप आप ले सकते हैं हल्का सा, मगर कई लोग क्या करते हैं, और विशेषकर बच्चों को मैंने देखा है कि वो गिलास का पानी का गिलास लेके बैठ जाते हैं, एक खाना खाते हैं और फिर पानी पीते हैं और खाना खाते हैं, तो पेट में पूरा कीचड़ हो जाता है। क्योंकि पाचन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लोग आ, हमारी जो अग्नि है, जो मैंने बताया ना, अग्नि हमें बैलेंस करनी है। और अगर आप बहुत सारा पानी पिएंगे तो अग्नि मध्यम हो जाएगी और पाचन ठीक से नहीं होगा। क्योंकि पाचन के लिए बहुत सारे एंजाइम्स, बहुत सारे हार्मोन्स हमारी बॉडी में रिलीज होते हैं, और ये बहुत कम क्वांटिटी में होते हैं, कुछ एमएल होते हैं।
तो अगर हम बहुत सारा पानी पी लेंगे खाने के साथ तो वो एंजाइम डाइल्यूट हो जाएंगे और पाचन ठीक से नहीं होगा। इसलिए लोग बोलते हैं मुझे गैस्ट्रिक हो रहा है, ब्लोटिंग हो रहा है, पेट भारी सा हो रहा है, क्योंकि आपकी अग्नि मध्यम हो गई या। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक घंटे बाद पीजिएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, फ्लश आउट हो, सुबह उठ के पियेंगे बहुत अच्छा रहेगा, है ना। ये बहुत जरूरी है। प्रोटीन लेना बहुत जरूरी है। हमारा जो शरीर है ये पूरा प्रोटीन से बना हुआ है, हर सेल हमारा प्रोटीन से बना है, और हम भारतीय जो हैं बहुत कम प्रोटीन खाते हैं। आ, हमारे यहाँ दिक्कत क्या है कि हमारे जो डाइट प्लान सेट कर रहे हैं वो विदेशों की पढ़ाई कर रहे हैं, और विदेशों में लोग नॉनवेज बहुत खाते हैं, प्रोटीन बहुत ज्यादा खाते हैं, और उनकी डील डॉल भी बहुत है। अगर यूएसए और इधर कंट्री में देखें तो छह साढ़े छह फुट के लोग ज्यादा नजर आते हैं, भारी भरकम। मगर भारत में क्योंकि इतनी सारी गुलामी रही इतने साल, है ना, तो जो है सूखा बहुत साल भारत में रहा, तो हमारे जेनेटिक्स थोड़े चेंज हो गए हैं। तो हमें जो है point eight to one gram protein पर केजी बॉडी वेट चाहिए। आइडियल बॉडी वेट का मतलब ये नहीं कि भैया कोई किसी का वजन 120 किलो का रखा है तो उसे 120 प्रोटीन किलो, 120 ग्राम प्रोटीन चाहिए। आइडियल बॉडी वेट मतलब हमें जो हमारा हाइट के हिसाब से, बीएमआई के हिसाब से हमारा जो बॉडी वेट होना चाहिए वो जो है पॉइंट एट टू। और हम जो जनरली हम लोग जो चीजें खाते हैं उनमें मुश्किल से 25-30 ग्राम ही प्रोटीन हमको मिल जाता है। तो मान के चलिए कि कम से कम 30-35 ग्राम प्रोटीन जो है हमें रोज चाहिए अपने शरीर के सही निर्माण के लिए। Low carbohydrates and fats, carbohydrate जो है हमें कम क्वांटिटी में खाने हैं। कार्बोहाइड्रेट किसमें मिलते हैं? जैसे आप आलू खा रहे हैं, अनाज खा रहे हैं, अनाज में भी कार्बो कार्बोहाइड्रेट चाहिए हमको क्योंकि वो हमें एनर्जी देते हैं, मगर बहुत ज्यादा क्वांटिटी में नहीं, क्योंकि जब ज्यादा कार्बोहाइड्रेट हम खाते हैं तो वो फैट बॉडी में फैट में इकट्ठे हो जाते हैं। और सैचुरेटेड फैट नहीं लेना। सैचुरेटेड फैट कौन सा होता है? जो नॉर्मल टेम्परेचर पे सॉलिड होता है, जैसे मक्खन हो गया, ये सैचुरेटेड फैट है। जैसे कि आपका नारियल का तेल हो गया, नारियल तेल आपने देखा ना, थोड़ी देर के बाद वो जम जाता है, वो सैचुरेटेड फैट। या फिर आपने घी हो गया, वो भी सैचुरेटेड फैट है। तो ये हमको नहीं लेने चाहिए क्योंकि ये सीधा बॉडी में जाके जमा हो जाते हैं। फ्रूट्स एज सेपरेट मील, बहुत सारे लोग अभी आम आएगा तो खाने के बाद फिर आम खाएंगे। देखिए आज डायबिटीज क्यों हो रहा है लोगों को? क्योंकि शुगर लेवल बहुत ऊपर नीचे होता है। जैसे ही आपने खाना खाया, खाने ने आपको कैलोरीज दी, ग्लूकोज बढ़ने लग गया, उसके बाद आपने आम और खा लिया। अब आम और आम जो है मीठा है, उसके अंदर बहुत कैलोरीज हैं। पहले खाने ने आपको कैलोरीज दी, ऊपर से आम ने कैलोरी दी, इतनी सी सारी कैलोरी जब हम लेंगे तो एकदम से शुगर लेवल हाई होगा। जब एकदम से शुगर लेवल हाई होगा तो एकदम से इंसुलिन रिलीज होगा, है ना। तो इस तरह क्या होता है, धीरे धीरे इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है बॉडी के अंदर, जिससे डायबिटीज होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। फ्रूट जरूर खाइए, और फ्रूट जो है आपके स्टमक में हजम नहीं होता, वो आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में हजम होता है। और पहले स्टमक आता है, बाद में इंटेस्टाइन आती है। तो अगर आपने पहले खाना खा लिया और बाद में फ्रूट खाया, तो जब तक आपका खाना पचेगा नहीं, जिसमें कम से कम डेढ़ घंटा लग जाता है, तब तक फ्रूट आपका पेट में पड़ा रहेगा। पेट में पड़ा रहेगा तो सड़ेगा, सड़ेगा तो गैस पैदा करेगा और प्रॉब्लम पैदा। Fruit as a separate meal ग्यारह बजे खा लीजिए, अगर आप नाश्ते के और लंच के बीच में खा लीजिए, लंच और रात के खाने के बीच में खा लीजिए, है ना, तो वो अच्छा रहेगा। बल्कि फ्रूट तो सबसे अच्छा रहता है सुबह को खाली पेट आप फ्रूट खाएंगे तो बहुत ही बेहतरीन रहेगा, क्योंकि फ्रूट जो है इंटेस्टाइन में हजम होता है, जो मैंने आपको बताया। नो स्वीट्स आफ्टर मील, जैसे मैंने बताया, अगर हम खाने के बाद मीठा खाएंगे, जो तलब होती है, मगर उसमें दिक्कत ये होती है कि खाने ने ग्लूकोज दिया, मीठे ने और ग्लूकोज दिया, ज्यादा ग्लूकोज लेते हैं तो वो बॉडी में फैट के रूप में स्टोर हो जाता है। अपना मेटाबॉलिज्म, अपना पाचन अच्छा रखना है, क्योंकि हमें जो न्यूट्रिशन मिल रहा है, हमें जो पोषण मिल रहा है, हमारी जो बॉडी का निर्माण हो रहा है, हमारी जो इम्यूनिटी बिल्ड हो रही है, वो सब होता है हमारे अच्छे पाचन सिस्टम से। तो इसलिए मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म का मतलब है ब्रेकअप करना, फूड का जो ब्रेकअप है, और वो ब्रेकअप होने पे बॉडी फूड जो है एब्जॉर्ब होता है। जैसे प्रोटीन हमारी बॉडी में जब हम खाते हैं तो प्रोटीन पहले अमीनो एसिड्स में ब्रेक होते हैं, फिर हमें हजम होते हैं। जो हम, हम फैट्स एंड ऑयल लेते हैं, पहले वो फैटी एसिड में ब्रेक होते हैं, फिर हमें हजम होते हैं। तो ये जो ब्रेकअप है फूड का, इसको मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। ये हमारा हेल्दी होना चाहिए, अच्छी इम्यूनिटी होनी चाहिए हमारी, क्योंकि जिसकी इम्यूनिटी अच्छी है, क्योंकि हमेशा बैक्टीरिया, वायरस, ये सारी चीजें अटैक कर रही हैं, बीमारियां अटैक कर रही हैं। अब वही बचा रहेगा जिसका स्वास्थ्य अच्छा होगा, जिसकी प्रतिरोधक क्षमता बहुत बेहतरीन होगी। अल्कलाइन फूड, हम जो आजकल खाना खा रहे हैं, चाहे वो अनाज है, चाहे वो दूध के प्रोडक्ट है, चाहे वो आपके प्रोटीन है, इन सब का जो बॉडी में बाद में जो वेस्ट बनता है वो एसिडिक हो जाता है, और जो हम सब्जियां वगैरह खाते हैं वो अल्कलाइन होता है। तो ये बैलेंस चाहिए बॉडी के अंदर, यस। मगर आज के दौर में हम, हमारी बॉडी जो है ना हल्की सी एसिडिक होती है, मगर आज के दौर में जो हम फूड खा रहे हैं वो उसमें सब्जियां वगैरह तो बहुत कम है, वो सारा एसिडिक फूड है, अनाज है, प्रोटीन है, है ना, दूध प्रोडक्ट है, ये सब एसिडिक फूड है जिसके कारण बहुत सारी बीमारियां होती। तो ये सब हमें ध्यान करना है फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है। तो आप में से आपने आ, फिर हम बात करेंगे अभी हमारे जो सप्लीमेंट्स हैं, ये जो मैंने चीजें बताई इनको, ये सप्लीमेंट्स कैसे आ, हमें सपोर्ट कर सकते हैं। देखिए एक्सरसाइज तो हमें खुद ही करनी पड़ेगी, पानी वगैरह टाइम से हमको जरूर पीना पड़ेगा, टाइम से ब्रेकफास्ट करना, टाइम से लंच करना, डिनर को हल्का करना, भोजन के भोजन अंत विषम भारी, भोजन के अंत में पानी पिएंगे तो विष के समान है, ये हमें ध्यान करना है। प्रोटीन लेना है, कार्बोहाइड्रेट फैट कम लेने हैं, फ्रूट्स सेपरेटली खाना है, खाने के साथ मीठा नहीं खाना है, पाचन को बढ़ाना है, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना है, और फूड को जो है अल्कलाइन हम भी हमको लेना है। तो ये सारी चीजें हमें करनी पड़ेगी अगर आज के दौर में हम अपने जीवन, और ये चीजें नेचुरली पुराने लोग करते थे, हम लोग इससे दूर हो गए, इसलिए बीमारियां उत्पन्न हो रही। तो आप ने आज नया क्या सीखा जिसको आप इंप्लीमेंट करेंगे, चैट में लिखेंगे जरा, देखते हैं कितने लोग ध्यान से सुन रहे हैं कि ये जो पॉइंट्स मैंने बताए आपको, इनमें से कौन सा ऐसा पॉइंट है जो आपने नोट किया जिसको आप अपने, क्योंकि ज्ञान का फायदा तभी होता है जब हम उसको इम्प्लीमेंट करें, है ना। अगर ज्ञान को हम इम्प्लीमेंट ही नहीं करेंगे तो फिर उसका फायदा क्या होगा। यस जी, अनिल जी बोले पाचन प्रक्रिया उन्होंने समझी, ग्रेट। और कोई, और किसी ने ध्यान से सुना है? तो जैसे ये फूड पिरामिड दिखा रहा है हमको जी, आ, गोपाल जी बोले फ्रूट एब्जॉर्ब होते हैं इंटेस्टाइन में, बिल्कुल, इसलिए सेपरेट मील खाइए, सुबह को खाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दो मील्स के बीच में खाइए, साथ में मत खाइए। तो ये बिल्कुल ठीक बोले, खाने के साथ मैंगो नहीं खाइए, बिल्कुल सही बात है, शुगर बहुत बढ़ जाती है। सेपरेटली खाइए, एक मील ही खा लीजिए ना कि आज जो है मेरा लंच जो है आम का ही खाऊंगा। तो जब हम छोटे थे ना, वो हमारे पेड़ पे आम लगते थे, वो बाल्टी भर लेते थे हम लोग, उसी से पेट भर लेते। यस, ये खाने के साथ आम नहीं खाना है, तो ज्यादातर लोग अब बड़े नाराज होंगे कि भाई आम हमारे कम हो रहे। आम खाइए मगर सेपरेट मील खाइए, वो जरूरी है। तो हमारा जो फूड पिरामिड क्या कहता है कि भाई जो ऊपर चीजें हैं वो कम लेनी है। शुगर, चीनी, चीनी तो मैं कहूंगा छोड़ देंगे, क्योंकि उसको एक तरीके से जो शुगर, रॉ शुगर है उसको बोला जाता है व्हाइट पॉइजन, क्योंकि वो केवल आपको कैलोरी दे रही है और कुछ नहीं दे रही है, ठीक है। तो चीनी हमें मिलती है प्राकृतिक चीजों से। चीनी मतलब ग्लूकोज, ग्लूकोज तो हर फूड के अंदर होता है, चाहे आप कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं, जो भी खा रहे हैं। शुगर हमें लेना चाहिए बेसिकली फ्रूट से, फ्रूट से हम लेंगे वो ज्यादा अच्छा नरिश करेगा हमको। जी रीता जी बोले बिल्कुल फोर्टी फाइव मिनट्स तो एक्सरसाइज करना बहुत जरूरी है। डेयरी प्रोडक्ट्स सबसे ज्यादा खाइए फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। देखिए नीचे की तह सबसे बड़ी है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की, इनमें विटामिन होते हैं, मिनरल्स होते हैं, फाइबर होते हैं, है ना, बहुत सारी। उसके बाद आपका जो है कार्बोहाइड्रेट आ जाता है, कार्बोहाइड्रेट में चाहिए, फिर आपका प्रोटीन, डेयरी और एंड में सबसे कम शुगर। तो इन चीजों का ध्यान करिए, ये बहुत जरूरी है। तो अब हम बात कर रहे थे हमारे सप्लीमेंट की। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि हमें प्रोटीन लेना चाहिए, और प्रोटीन जो है बहुत जरूरी है, मैंने बताया, क्योंकि प्रोटीन जो है एक तो हमारी बॉडी से हमारे फैट को कम करता है, क्योंकि जब हम प्रोटीन लेते हैं तो हमें हमारी बॉडी को प्रोटीन को पचाने में ज़्यादा समय लगता है, ज़्यादा कैलोरीज बर्न करनी पड़ती है बॉडी को प्रोटीन को हजम करने के लिए। प्रोटीन हमें बल्कीनेस देता है, यानी कि बार बार हमें भूख नहीं लगती, पेट में ठहराव सा रहता है, और प्रोटीन हमारे हर सेल का निर्माण करता है, तो वो बहुत जरूरी है। तो VLCC Wellscience में हमारे पास फैमिली फिट प्रोटीन है जो दूध से लिया गया है। दूध को जब एवेपोरेट कर, गर्म करते हैं तो उसका पाउडर बन, वेपर बन जाता है। जब वेपर को ठंडा करते हैं तो वो वे प्रोटीन बनता है, और वे प्रोटीन जो है बहुत बढ़िया होता है। इसमें हमारे जो वे प्रोटीन हमने डाला वो 80% कंसंट्रेशन का है, साथ में इसमें थोड़ा सोया प्रोटीन है, इसमें स्किम मिल्क है, इसमें विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, अमीनो एसिड्स हैं, क्योंकि अमीनो एसिड जो है अलग अलग हमें करीब 20 अमीनो एसिड चाहिए होते हैं और वो अलग अलग स्रोतों से मिलते हैं प्रोटीन के हमें, है ना। एक एक कई लोग बोलते हैं ना मैं तो नॉनवेज खाता हूँ जी, मेरे को तो जरूरत नहीं है। अलग अलग चीजों में अलग अलग अमीनो एसिड होते हैं, करीब 20 अमीनो एसिड होते हैं। तो एक तरह के प्रोटीन में अलग होते हैं, एक तरह के प्रोटीन में अलग अमीनो एसिड होते हैं, इसलिए हमें मल्टीपल सोर्स लेने चाहिए। इसलिए हमने इसमें वे प्रोटीन के साथ सोया प्रोटीन भी डाला, साथ में इसमें असेंशियल अमीनो एसिड भी डाले और डाइजेस्टिव एंजाइम भी डाले, जिससे ये हमको पूरी बॉडी में हजम होए। तो एक कंप्लीट मील हमारा हो गया है। इसलिए जो है ये इसमें एक 30 ग्राम का स्कूप है, इसको जरूर आप लें, या तो दो बार में बांट लें उसको, या उसको एक बार में ले लें। जैसे आप दूध, दही, दाल, रोटी किसी के साथ भी उसको ले सकते हैं, बहुत ही बढ़िया है। मैं तो इसको दही के साथ रोज लेता हूँ लंच के टाइम में, बहुत ही टेस्टी हो जाता है और पूरा प्रोटीन का हमें स्रोत मिल जाता है। जो 25-30 ग्राम प्रोटीन हम कम खा रहे हैं वो हमें स्कूप से मिल जाता है, तो बहुत जरूरी है। उसके बाद फ्रेंड्स हमने बात करी थी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की, क्योंकि हमारे शरीर को ना 30 तरह के विटामिन और मिनरल चाहिए होते हैं। विटामिन आंखों के लिए, विटामिन सी गम्स के लिए, आयोडीन थायराइड के लिए, कैल्शियम मैग्नीशियम फास्फोरस हड्डियों के लिए, folic acid, zinc, iron, copper haemoglobin बढ़ाने के लिए, B complex, B one, B two, B six, B twelve. और आजकल आप देखिए कि जब आप कोई बीमार होते हैं तो डॉक्टर साहब आपके पास जाते हैं और डॉक्टर साहब सबसे पहले आपको टेस्ट कराते हैं आपके मिनरल्स के। और ज्यादातर लोगों की बीमारियां पता क्या आ रही है आजकल, जी इनको विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, जी इनका कैल्शियम कम हो गया, ऑस्टियोपोरोसिस है, जी इनको जो है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, इनको नर्वस नसों में कमजोरी है। तो ये सारा जो है, इनका तो हेमोग्लोबिन कम है, फॉलिक एसिड इनका कम है, यस, विटामिन डी थ्री तो सभी का कम आता है आज के दौर में। तो ये कहां से आएगा? भोजन से आएगा। अब भोजन हमारा इतना बैलेंस्ड है नहीं, इसलिए इसको रेगुलर सप्लीमेंट करना जरूरी है। इसलिए विटामिन मिनरल हमारा बहुत ही बेहतरीन सप्लीमेंट है, जिसमें तीस तरह के विटामिन और मिनरल्स हैं जो हमारे जो हम हमारे जो है हमको चाहिए। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सप्लीमेंट है जो हमको लेना चाहिए फ्रेंड्स। उसके बाद मैं जैसे हमने बात करी थी कि अच्छा मेटाबॉलिज्म, अच्छा पाचन तंत्र बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारे शरीर को जो ऊर्जा मिलती है, जो नरिशमेंट मिलता है, जो पोषण मिलता है, वो भोजन से मिलता है। तो पहले तो हम एक बहुत अच्छा बैलेंस भोजन नहीं कर रहे हैं। दूसरी बात, जो हमारा बनाने का तरीका है, अब देखिए बहुत सारे विटामिन और होते हैं, विटामिन सी, बी कॉम्प्लेक्स, ये वाटर सॉल्युबल है। अब अब सपोज हम कोई सब्जी ले रहे हैं, फ्रूट ले रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, उसको काट के धोते हैं, और जब आप उसको काट के धोते हो तो वाटर सॉल्युबल है, तो पानी में बह जाता है, है ना। उसके बाद हम जब हम पकाते हैं, तलते हैं, हमारा जो तरीका बनाने का, उसमें तलने वलने में भी उसके, उसमें भी वो सारे उसके विटामिन वगैरह नष्ट हो जाते हैं, ठीक। तो इसलिए जो है हमें अच्छा पाचन सिस्टम भी चाहिए अच्छे भोजन के साथ। तो इसलिए गैस्ट्रो केयर बहुत जरूरी। क्यों? क्योंकि आज सबसे ज्यादा नुकसान, अभी आज ही मुझे कोई बता रहा था कि उनके फादर को जो है इंटेस्टाइन में आ, कुछ प्रॉब्लम हो गई है, आ, तो गांठ सी बन गई है कुछ। क्यों? क्योंकि वो हमेशा उनके पास डाइजिन रहती थी, एंटी एसिड आपने देखा होगा ना डाइजिन, वो जब भी खाना है, जहीं भी जा रहे हैं, जी मेरे को डाइजिन खानी है, डाइजिन खानी, डाइजिन खानी। अब ये सालों तक लोग एंटी एसिड्स खा रहे हैं, और ये एंटी एसिड क्या करते हैं, पाचन अग्नि को तबाह कर देते हैं और पूरा सिस्टम खराब कर देते हैं। तो इसलिए फ्रेंड जो एंटी एसिड्स हैं, जैसे इनो है, डाइजिन है, जेलुसिल है, है ना, इस तरह के बहुत सारी चीजें हैं, ये चीजों से दूर रहे, क्योंकि ये नुकसान करते हैं। अग्नि को खत्म नहीं करना, अग्नि को बैलेंस करना। इसलिए गैस्ट्रो केयर जो प्रोडक्ट है हमारा, ये कोई गैस की दवाई नहीं है, गैस तो ठीक करेगा, ये गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम हमारा जो पाचन तंत्र है उसको अच्छा करता है। तो इसमें अदरक, काली मिर्च, पिपली, इसको त्रिकटु बोलता है। अग्नि को खत्म नहीं करना, अग्नि को बैलेंस करना, सब अग्नि करना। बेल, बेल आपने देखा होगा बरसात या अभी गर्मियों के मौसम में ना बेल का जूस बहुत मिलता है, क्योंकि बेल को बोलते हैं कि ठंडक देता है स्टमक को और डिसेंट्री को रोकता है। लिक्रिस, मुलेठी, कई लोगों को आपने देखा होगा ना अल्सर हो जाते हैं स्टमक में, इंटेस्टाइन में, जो लोग, कई लोग बड़ा स्पाइसी खाना खाते हैं, मसालेदार खाना खाते हैं, तो अल्सर हो जाते हैं।
अल्सर क्या होते हैं बेसिकली? स्टमक में क्या होता है, हमारे स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। अब आप सोचेंगे भैया स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड है तो स्टमक जलता क्यों नहीं? क्योंकि स्टमक के चारों तरफ एक लाइनिंग बना देता है कुदरत, जिस जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल लाइनिंग होती है, ये लाइनिंग इतनी स्ट्रांग होती है कि एसिड पेट का इस लाइन हमारे शरीर को जलाता नहीं। मगर सही खान पान ना होने से, बहुत ज्यादा तीखा खाना खाने से, तो लोगों का क्या होता है, ये लाइनिंग फट जाती है और फिर व्यक्ति को जलन होती है। तो मुलेठी के अंदर लिक्रिस पाया जाता है। मुलेठी क्या करती है, लेप बना देती है, अल्सर को रिपेयर करने में मदद करती है। पिपरमेंट हम जानते हैं, कभी पेट में दर्द वगैरह होता है तो पिपरमेंट लेते हैं। अजवाइन हम पा, पाचन के लिए बहुत ही बढ़िया है। अगर आप केरला वगैरह में जाएं तो खाने के बाद आपको जो है अजवाइन का पानी देते हैं, थोड़ा सा गुनगुना करके। अजवाइन जो है पाचन के लिए बहुत अच्छा है। तो गैस्ट्रो केयर जो प्रोडक्ट है हमारा, ये हमारे डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन और असिमिलेशन, खाना मेटाबोलाइज होए, ब्रेकअप होए, और ब्रेकअप होने के बाद उसके वो सप्त धातु में परिवर्तित हो और वो सप्त धातु हमारी नरिश करे, पोषण करे, यही काम हमारा है। इसके लिए गैस्ट्रो केयर जो है बहुत ही बेहतरीन सप्लीमेंट है जो हमें लेना चाहिए। और उसके बाद प्रोबायोटिक्स बहुत जरूरी है। प्रोबायोटिक्स क्या होते हैं, ये गुड बैक्टीरिया होते हैं। जैसे हम दही जमाते हैं, दही कैसे जमता है? क्योंकि उसके अंदर एक बैक्टीरिया होता है लैक्टोबैसिलस। आप डोसा वगैरह खाते हैं, है ना, जो भी फर्मेंटेशन वाली चीज है, अल्कोहल है, ये सारी चीजें क्या होती है, गुड बैक्टीरिया के कारण होती है, फर्मेंटेशन कारण होती है। तो हम क्योंकि आज के दौर में लोग जो है पाचन सिस्टम सही नहीं है, एंटीबायोटिक बहुत खा रहे हैं। अब एंटीबायोटिक क्या करता है, ये बैक्टीरिया को मारता है। अब उसको थोड़ी पता है कि ये गुड बैक्टीरिया है या इस बैड बैक्टीरिया, वो तो सबको मारता है। तो इसके कारण क्या होता है, व्यक्ति को आपने देखा होगा ना, अगर कुछ समय तक वो एंटीबायोटिक वगैरह खाता है तो उसका पाचन सिस्टम खराब हो जाता है। उसको कहता मेरा पेट खराब हो जाता है, कुछ खाने में मन नहीं करता, कुछ भी खाता हूँ पेट भारी सा रहता है, क्योंकि वो गुड बैड के साथ गुड बैक्टीरिया भी खत्म हो गया। इसलिए डॉक्टर साहब भी जब आप एंटीबायोटिक देते हैं तो फिर आपको वो लैक्टोबैसिलस के नाम से देते हैं। वो लैक्टोबैसिलस कुछ नहीं है, वो दही से प्रोबायोटिक लिया गया है, यस, अच्छे डाइजेशन के लिए। तो इसलिए हमने एक प्रोबायोटिक बनाया है। ये प्रोबायोटिक क्या करते हैं, आपके भोजन को के नरिशमेंट को बॉडी में एब्जॉर्ब करने में सहायता करते हैं। ये बैड जो बैक्टीरिया है उसको बॉडी से हटाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये आपके इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में इनका बहुत बड़ा रोल होता है। तो इसलिए फ्रेंड्स जो है खाली पेट हमें प्रोबायोटिक लेना है, यानी कि गैस्ट्रो केयर आप लीजिए खाने के बाद, और प्रोबायोटिक दिन में दो बार लेना है। जैसे कि आप एक बार लंच से पहले ले सकते हैं, क्योंकि प्रोबायोटिक जो है वो इंटेस्टाइन में हजम होता है। इसलिए अगर खाने के साथ मत लीजिए, खाने के या तो पहले ले लीजिए, आधा पौना घंटा पहले, ऐसे दो बार डिनर के आधा पौना घंटा पहले ले लीजिए, तो ये आपके पाचन सिस्टम को बहुत ही अच्छा करेगा, नरिशमेंट को बढ़ाएगा, सप्त धातु को जो है नरिश करने में मदद करेगा। तो गैस्ट्रोकेयर और प्रोबायोटिक जो है बहुत ही बढ़िया है पाचन सिस्टम के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स हमने बात करी थी इम्यूनिटी की, और इम्यूनिटी को सबसे ज्यादा नुकसान करता है फ्री रेडिकल। आप लोहे को बाहर छोड़ते हैं वो जंग खा जाता है, सेब को काला काटते हैं तो वो काला पड़ जाता है, क्योंकि वो ऑक्सीडाइज हो जाता है। हमने केमिस्ट्री में पढ़ा है ना, आयन के साथ ऑक्सीजन मिल जाता है, आयन ऑक्साइड बन जाता है, जंग बन जाता है। इसी प्रकार से ह्यूमन बॉडी में सब लोग सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन अंदर जाती है, ह्यूमन बॉडी में आयन है तो आयन के साथ ऑक्सीजन ऑक्सीडाइज हो जाती है, जिसके कारण कुछ तट कण बनते हैं, इनको फ्री रेडिकल बोलते हैं। और ये फ्री रेडिकल ह्यूमन बॉडी में जाके सेल को तोड़ते हैं, जिसके कारण cancer, diabetes, blood pressure, arthritis, bronchitis, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। इसके लिए हमें एंटीऑक्सीडेंट लेने चाहिए जो फल और सब्जियों में मिलते हैं, और फल और सब्जियां आजकल हम लोग कम खाते हैं, जो हमने बात करी। इसलिए मैक्सोरेक एक बहुत ही अच्छा सप्लीमेंट हमारा, जो एंटीऑक्सीडेंट भी है, यानी कि वो डैमेज करने वाले कणों को दूर करता है, और एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है, यानी कि जो स्वेलिंग शरीर में हो रही है उसको भी दूर करता है। तो इसमें हल्दी से एक कंपाउंड है करक्यूमिन। करक्यूमिन जो हल्दी में होता है ये एंटीऑक्सीडेंट होता है, स्वेलिंग दूर करता है, एंटी कैंसर गुण है, बहुत सारे गुण है। आंवला विटामिन सी का स्रोत है, इम्यूनिटी बढ़ाता है। अनार एंटीऑक्सीडेंट है और इम्यूनिटी बढ़ाता है, हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। लिकरिस मुलेठी जो है ये स्वेलिंग दूर करता है, हीलिंग करता है। तो मैक्सोरेक एक ऐसा प्रोडक्ट है। कई लोग बोलते हैं ना, अरे मैं तो स्वस्थ हूँ, मुझे कोई चीज लेने की जरूरत थोड़ी है, मुझे दवाई थोड़ी लेनी है। दवाई कौन दे रहा है? हम तो आपको अनार, आंवला, हल्दी और मुलेठी का सत्व दे रहे हैं, जो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाएगा, स्वस्थ रखेगा। ये इंपॉर्टेंट। तो अगर हम मैक्सोरेक लें और विटामिन जो मैंने शुरू में बताया, अगर हम इन दोनों को लें तो हम स्वस्थ रहेंगे, हमारी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी और हमें जो है बीमारियों से हम दूर रहेंगे। इसी प्रकार से दूसरा जो, अब हम दिन में मैंने बोला भाई सात आठ गिलास हमें पानी पीना है या लिक्विड लेना है कोई भी, तो उसमें जो है आजकल कोल्ड ड्रिंक अगर पियेंगे गर्मियों में तो कोल्ड ड्रिंक में आप जानते हैं चीनी और कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा कुछ नहीं होता। कार्बन डाइऑक्साइड तो शरीर से बाहर भेजनी चाहिए, वो हम अंदर ले रहे हैं। चीनी जो है नुकसान करती है। आजकल तो देखिए रोज एक आर्टिकल आ जाता है, अ, अभी कई कंपनियों को आ, मेरे ख्याल से बॉर्नवीटा या इस तरह के आ, उसके लिए कोर्ट के ऑर्डर हो गए कि आप इनको हेल्थ ड्रिंक मत बोलिए, मुझे एग्जैक्ट ब्रांड नहीं, सभी के साथ वो है कि इनको हेल्थ ड्रिंक मत बोलिए आप। क्यों? क्योंकि इनमें चीनी इतनी ज्यादा है, है ना। अ, अभी मैं आज एक आर्टिकल पढ़ रहा था कि जो बच्चों का दूध है, छोटे बच्चों को जो दूध देते हैं नेस्ले वगैरह के, उसमें आ रहा है कि भाई उसमें इतनी ज्यादा चीनी है, उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। यस, तो इसलिए कैलोरीज कम करनी है तो चीनी कम करनी है, तो इसलिए नेचुरल हमारा विटामिन सी जो है बहुत बढ़िया है। 200 एम एल पानी लीजिए, उस पानी के अंदर इसको एक टैबलेट को डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्टी ड्रिंक बन जाएगा। थोड़ा इसमें पुदीना वगैरह डाल लीजिए, तो है ना, तो बहुत टेस्टी हो जाएगा। इसमें है आंवला, इसमें है अंगूर का एक्सट्रैक्ट, इसमें है कीवी जो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाएंगे, एंटीऑक्सीडेंट है, विटामिन सी के स्रोत है, है ना, प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएंगे। तो ये पीजिए ना आप। क्यों वो मीठे कार्बन डाइऑक्साइड वाले ड्रिंक लेते हैं और अपनी सेहत खराब करते हैं। इसी प्रकार से एक दूसरा ड्रिंक है हमारा न्यूट्री ग्रीन। जैसे मैंने आपको बताया था कि भाई शरीर को जो है सब्जियां, हरी सब्जियां वगैरह चाहिए जो बॉडी को एल्कलाइन रखेंगे। अनाज, प्रोटीन, दूध के प्रोडक्ट जो है वो हमारे शरीर को एसिडिक बनाते हैं। आजकल आपने देखा ना, विराट कोहली और बहुत सारे सेलिब्रिटीज क्या कर रहे हैं, वो वीगन डाइट ले रहे हैं। वीगन डाइट मतलब नो पोल्ट्री, यानी कि कोई अंडा भी नहीं, no no meat and no milk, milk भी नहीं ले रहे हैं वो लोग, पोल्ट्री भी नहीं ले रहे हैं, नॉन वेज भी नहीं ले रहे हैं, यस वेजिटेरियन ले रहे हैं, वेजिटेरियन भी ले रहे हैं और विदाउट मिल्क ले रहे हैं, क्योंकि एसिडिक बॉडी ज्यादा हो रही है इसलिए नुकसान है। न्यूट्रीग्रीन भी एक बहुत बढ़िया टैबलेट है, इसको पानी में डालिए, इसमें भी आपको 10 न्यूट्रिटिव जो है ड्रिंक्स आपको मिल जाते हैं। इसमें स्पिरुलिना है, स्पिरुलिना जो है ये नरिश करता है, मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है, कोलेस्ट्रॉल कम करता है। इसमें क्लोरेला है जो एनर्जी लेवल को मेंटेन रखता है। इसमें मोरिंगो है जो शुगर को कंट्रोल करने में मदद करता है, जो एंटीऑक्सीडेंट है, जो नींद के लिए भी अच्छा होता है। इसमें वीट ग्रास है, वीट ग्रास को ग्रीन हीमोग्लोबिन बोलते हैं, ये फाइबर हमें देता है, हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। अश्वगंधा है जो बॉडी में एनर्जी बढ़ाता है, अश्वगंधा इम्यूनिटी बढ़ाता है। अल्फा अल्फा जो है डाइजेशन को बढ़ाता है। काले जो है डिटॉक्सिफाई करता है। पालक हम जानते हैं आयरन देता है। ब्रोकली जो है इम्यूनिटी बढ़ाता है। एलोवेरा नरिश करता है। अब आप खुद सोचिए, अगर आप एक टैबलेट विटामिन सी एक गिलास में एक टाइम पे और दूसरे टाइम पे जो है आप न्यूट्री ग्रीन लेंगे तो कितना बेहतरीन आप जो है अपने को महसूस करेंगे, है ना। तो बहुत ही बढ़िया जो है आपके लिए ये रहेगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आयुर्वेद के साथ जो है आप स्वस्थ रह सकते हैं। महिलाओं में भारत में खून की कमी है, महिलाओं में जो है कैल्शियम की कमी है, महिलाओं को सिस्ट फाइब्रॉइड बहुत बन रहे हैं, है ना। इन सब के लिए वुमन हेल्थ एक बहुत ही अच्छा सप्लीमेंट हमारा, जिसमें शतावरी है जो हार्मोनल इम्बैलेंस दूर करता है, इसमें अनंत मूला है जो ब्लड को प्योरीफाई करता है, इसमें 500 मिलीग्राम कैल्शियम है, इसमें आयरन टॉनिक। तो हर महिला को जो है वुमन हेल्थ लेना चाहिए। तो अगर थकान लग रही है, हीमोग्लोबिन कम है, लो ब्लड प्रेशर है, हड्डियां कमजोर हो रही हैं, वुमन हेल्थ और विटामिन मिनरल बहुत ही अच्छा सप्लीमेंट जो है हमको लेना चाहिए। ये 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 बहुत जरूरी है। और नॉर्मली आजकल जैसे मैंने बताया कि सबका जो है कैल्शियम कम है, आजकल डी थ्री कम है, तो एक कैल्शियम डी थ्री भी बहुत अच्छा सप्लीमेंट हमारा है। एक टैबलेट लेंगे हमको तो ये हमको जो है 300 मिलीग्राम के करीब कैल्शियम हमें देगा जो हमें रोज चाहिए। और उस कैल्शियम को जमाने के लिए हड़जोड़ है, मैग्नीशियम है, बहुत सारी चीजें। तो ये जो चीजें मैंने आपको बताई आज, ये कोई दवाइयां नहीं, ये हमारे को आज की जीवन शैली में बहुत जरूरी है। ये हमारा न्यूट्रिशन है, ये हमारा पोषण है, ये वो चीजें हैं जो हमारे भोजन से हमें पूरी नहीं हो पा रही। हरी सब्जियां नहीं खा रहे हैं, एंटीऑक्सीडेंट नहीं ले रहे हैं, कैल्शियम डी थ्री की कमी है, ये सारी चीजें। तो अगर हम ये सप्लीमेंट्स को लेंगे, प्लस जो मैंने शुरू में बताया कि हम अपने जो पंच महाभूत हैं उनको बैलेंस करेंगे, हमारा जो जल तत्व है उसको बैलेंस रखेंगे, जो अग्नि तत्व है उसको बैलेंस रखेंगे, जो पृथ्वी तत्व है जो भोजन से सेट होता है उसको रखेंगे, जो वायु तत्व है प्राणायाम करेंगे, और जो आकाश तत्व है जो मेडिटेशन करेंगे, तो हम स्वस्थ रहेंगे। और स्वस्थ का मतलब ये होता है जो स्वयं में स्थित है। स्वयं में स्थित का मतलब जिसपे किसी भी भारी या आंतरिक चीज का प्रभाव ना पड़े, वो स्वस्थ। तो यही आज की, आज का हमारा सेशन था। मुझे उम्मीद है कुछ आपने नया सीखा होगा, नया जाना होगा। तो मैं चाहूंगा आप में से कुछ लोग मैसेज करें कि भाई आज आपने कुछ नया क्या सीखा जिसको आज आप इंप्लीमेंट भी करेंगे। जी, कुछ लिखेंगे चैट में आप कि आज कुछ नया सीखा आप जिसको आप उपयोग करेंगे अपन। और किसी को भी ज्ञान देने से पहले खुद, खुद जो है उसको जरूर करेंगे। या मैंने आपको ज्ञान दिया कि भाई प्रोटीन लेना चाहिए, तो ये मेरे टेबल पे ही, अ, सामने रखा हुआ है, अ, फैमिली फिट प्रोटीन का डब्बा मेरा, जो मैं लंच के बाद यूज करता हूँ। जी, तो आज क्या सीखा आपने, कोई जानना, अ, कुछ शेयर करना चाहेंगे आप?